कि दिल्ली के अंदर और दिल्ली के अंदर संसद मार्क पर जहां अपनी मांगों को लेकर धना परदर्शन करते हैं और यूथ यहां धना परदर्शन कर रही है मार्च कर रही है उनका क्या मुख्य उद्देश है आये और यह यूवा जो लोग हैं यह यूवा जो लड़के है यह आए दिन किसी ना किसी बात को लेगे जब संविधान की बात आती है धर्म की बात आती है उसको लेगे धना परदर्शन करते हैं हमारे बीच में आज यह नितर्त्व कर रहे हैं देव आसी जी आज का जो इतना बड़ा यह प्रोटेस्ट है इसका मुख्य उद्धिस क्या ह हुई है और यह बार-बार कहते हैं समिधान को बदल देंगे इस तरीके बयान के बाद भी इन लोग इनकी जो पोस्टे हैं चाहे वो मिनिस्टर पोस्ट हो चाहे यह संसत की सदस्विता हो बरकरार रखे रही हुए अनंद कुमार हैगडे दो बार ऐसा बयान दिया है इससे पार्लेमेंट को बदल के कंश्ट्रूर्ट असेम्ली में ट्रांसफर कर दिया जाए और समिधान को बदल दिया जाए ऐसा बयान वह पहले भी दे चुके और उसको पहले बयान के बाद कि करनाट का एलक्शन पास आरा तो उन्होंने फिर से इस तरीकी बात उठा दी है बावसाब के समिधान से जीत कर आएं उन्हों आभी किसी तरीके के टिपड़ी नहीं की है देखिए चूंकि उनकी पॉलिटिकल माइलेज जो कि पॉलिटिकल पार्टी से वह विलॉंग करते हैं उसमें शायद उनको आवाज उठाने की बात नहीं कई गई हो लेकिन हम इस सब्सक्राइब करने के लिए और समयधान को मजबूत करने के लिए समयधान को बदलने के लिए है और समयधान को बदलने की बात कहना अपने आप में बहुत गंभीर मुद्दा है और उसको उसी गंभीरता से लिया जाना चाहिए पॉलिटिकल पार्टी अगर नहीं कर रही है तो शोचल प्रेटफॉर्म से हम जैसे लोग और हमारी जैसे कई लोग कई जगह पर इसके प खठावले जी वहां पर आते थी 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 और वहां पर इस समाज के लोगों ने वहां का बहुत जादा विरोत किया है उनका तो इससे समझ में आता है कि जनता के बीच में समाज की जनता के बीच में बहुत जादा रोश है इस बात को लेकर और जो कि अब यह लोग कभी प्र सवाल नहीं पूछ सकते तो यह सवाल जनता उन से जरूर कुछेगी तरह अभी पहले आपने महीज सर्मा के खिलाब एफ और कराई थी आपने एक सरज्ष्री वास्तव के खिलाब कराई थी क्या आप उसकी कि पहरवी हो रही है या नहीं हो रहे है तो क्या आप सरकार में दिदंध कि मैıyorum encont ukoda लोक सबहां साक्षाब कर खाए को मिल रहा है कि हमने गुजराइफ एक्षंग में देखा कि पॉलिटिकल पाल्टियों देखने हूँ Sport के अलावा भी वाउसरी को जुथ है कि बांट पालिबावistic विपक्ष की भूमिका निभा सकते हैं और जिस तरीके से देश में प्रदर्शन प्रोटेस्ट बढ़ते जा रहे हैं और 65% युवा इस देश की आबादी में हैं तो मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि युवा एक मजबूत विपक्ष की भूमिका आज निमाने के लिए सक्षम है और वो इस भूमिका निमाने के लिए आगे भी आ रहे हैं